गर्मी के मौसम में अगर आपको भी चिड़चिड़ापन, नींद आना, सुस्ती, थकान, कमज़ोरी, हड्डियों में दर्द या शरीर में सूजन रहता है तो ये recipe आपके लिए है। इसका सेवन करने से आप काफ़ी strong बने रहेंगे। आपको ना तो कोई दवाई खाने की ज़रूरत है और ना ही कोई एनर्जी ड्रिंक पीने की ज़रूरत है। चलिए आज की नई recipe शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 1/4 cup खसखस लिया है, जिसे हम poppy seeds भी कहते हैं। दोस्तों, इसकी तासीर काफ़ी ठंडी होती है, इसमें कैल्शियम की मात्रा भरपूर होती है। गर्मी में अक्सर हमें नींद नहीं आती है, चिड़चिड़ापन लगता है, हड्डियों में दर्द, शरीर में सूजन रहती है, ये सारी प्रॉब्लम ये दूर करता है। साथ ही अगर आपको विटामिन डी की कमी है, अगर आपको डिप्रेशन है, तो इसकी प्रॉब्लम भी ये दूर करता है। ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और गर्मी में खासकर इसका सेवन करना चाहिए। साथ ही मैंने 1/4 cup मगज के बीज लिए हैं। दोस्तों, इसमें vitamin A, vitamin C, water content पाया जाता है और इसकी तासीर भी काफ़ी ठंडी होती है। तो गर्मी में इसका भी सेवन हमें ज़रूर करना चाहिए, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और इसमें भी कैल्शियम भरपूर होता है। साथ ही मैंने 1/4 cup काजू लिए हैं और अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से धो लेना है। दोस्तों, काजू हमारे हार्ट के लिए, हमारे माइंड के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अच्छे से धो लेने के बाद हमें इसका पूरा पानी फेंक देना है ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए। और फिर इसमें हम 1 कप के करीब दूध डालेंगे और इसे भिगो कर रखेंगे। दोस्तों, दूध के साथ जब हम खसखस और मगज के बीज का इस्तेमाल करते हैं, सेवन करते हैं, तो इसके फ़ायदे 100 गुना बढ़ जाते हैं। तो हम इसे 4 से 5 घंटे के लिए भीगने देंगे, तब तक हम दूसरी तैयारी करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है roasted chana dal। आप चाहे तो भुने हुए चने भी ले सकते हैं, उसका छिलका निकाल दें। दोस्तों, इसमें प्रोटीन की मात्रा भरपूर होती है और गर्मी में जब हम इसे पीस कर इसे मही के साथ या फिर मट्ठे के साथ इसका शरबत बनाकर पीते हैं तो हमें इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। तो सत्तू का ठंडा ठंडा छाछ या फिर आप दही अच्छे से मिलाकर इसे पीते हैं तो एक बहुत ही अच्छा ड्रिंक हो जाता है जो आपको इंस्टेंट एनर्जी देगा और आपके शरीर को भी ठंडा रखेगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे पीस लिया है और जो हमने खसखस, काजू और मगज के बीज भिगोए थे ना दूध के साथ, वो काफ़ी अच्छे से भीग चुके हैं और अब हमें इसे पीस लेना है। तो हमें इसके दूध के साथ ही पीसना है ताकि इसके जो हेल्थ बेनिफिट है वो पूरे के पूरे हमारे बॉडी को मिले और ये सारी चीज़ें हमारे बॉडी को, हमारे शरीर को काफ़ी ठंडा रखता है और काफ़ी एनर्जी भी देता है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप खा लेंगे मेरे बनाए हुए तरीके से तो आपको ना तो कोई एनर्जी ड्रिंक पीने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही कोई महंगी दवाइयाँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे अच्छे से पीस लिया है, इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट हमने बना लिया है।
अब कढ़ाई में लेना है हमें सिर्फ और सिर्फ 1/4 कप देसी घी। दोस्तों देसी घी का ही इस्तेमाल कीजिए। इसमें हमें ये पीसे हुए roasted chana dal का पाउडर डालकर भूनना है। दोस्तों ये भुना हुआ ही होता है, लेकिन इसका थोड़ा कलर चेंज होने तक हम इसे भूनेंगे ताकि इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। तो अगर आपको बेसन डालना हो तो आप बेसन भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें हमने ये जो पेस्ट बनाई थी खसखस, दूध, मगज बीज और काजू की, वो इसमें डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। दोस्तों इसे बनाने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप नॉनस्टिक की कढ़ाई ही लें, क्योंकि ये ना कढ़ाई में चिपकता है और नॉनस्टिक की कढ़ाई रहेगी तो आसानी से ये निकल जाएगा। तो जो खसखस का पेस्ट था ना, उसे हमें अच्छे से पकाना है, अच्छे से ड्राई करना है ताकि इसकी शेल्फ लाइफ बढ़े और ये आप काफ़ी दिनों तक खा सकें। ये देखिए दोस्तों, इसका कलर चेंज हो चुका है और इसके अंदर का जितना भी मॉइस्चर, जितना भी दूध था ना, वो ड्राई हो चुका है, अच्छे से ये पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी की चीज़ें। तो अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून सौंफ का पाउडर। ये काफ़ी ठंडा होता है, इसीलिए हम सौंफ का शरबत पीते हैं गर्मी में। और साथ ही मैंने लिया है हरे इलायची का पाउडर, इसके भी तासीर ठंडी होती है, ये हाफ टेबल स्पून है। अब मैंने लिया है सूखा नारियल क्रश करके, मतलब इसे कद्दूकस करके। दोस्तों इसमें फाइबर की मात्रा भरपूर होती है जो हमारे डाइजेशन को strong बनाता है और इसकी तासीर भी ठंडी होती है। काफ़ी पोषक तत्वों से भरपूर है सूखा नारियल। अब यहाँ पर मैंने ली है mishri. तो आज हम इस recipe में ना तो गुड़ डालेंगे ना ही शक्कर। mishri भी काफ़ी ठंडी होती है जो हमारे शरीर को काफ़ी ठंडक देती है और mishri काफ़ी अच्छी होती है। हमने पीस लिया है और इसका पाउडर हम डालेंगे ताकि ये जल्दी से घुल जाए, जल्दी से मिक्स हो जाए। साथ ही मैंने थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी डाला है। हल्दी एंटीबायोटिक होती है जो हमारी इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करती है और काफ़ी सारे बीमारियों से लड़ने में शरीर को काफ़ी strong बनाती है। 1 कप दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे पकाएंगे। तो दोस्तों आज की जो recipe है इसे आप बनाकर एक हफ्ते के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और सुबह आप खाली पेट में 1 से 2 चम्मच इसे दूध के साथ खाते हैं तो आपका शरीर काफ़ी strong बना रहेगा और गर्मी में आप लू से, गर्माहट से बचे रहेंगे और आपके शरीर को काफ़ी ठंडक मिलेगी। तो ऐसी recipe बनाइए और अपने शरीर को काफ़ी strong बनाइए। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसे जैसे दूध पक रहा है, जैसे जैसे हम इसे पका रहे हैं, हलवे का जो टेक्सचर है, जो कंसिस्टेंसी है, वो आप देख सकते हैं कितना सिल्की और स्मूथ हो चुका है। और ये खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार लगता है कि जब आप इसे खाएंगे ना तो आप खाते रह जाएंगे। तो इसे आप दवाई की तरह नहीं, मिठाई की तरह खाइए, आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा।
तो चलिए दोस्तों, इसे हम सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं और इसे हम बहुत ही अच्छे तरीके से गार्निश भी करेंगे। तो दोस्तों, घर में बच्चे हो या बड़े या बुज़ुर्ग हो, उन्हें भी अगर आप खिलाएंगे ना, सभी लोग इसे काफ़ी पसंद से खाएंगे, काफ़ी मन से खाएंगे, क्योंकि इसका टेस्ट ही इतना लाजवाब लगता है। लेकिन इसके फ़ायदे इतने ज़्यादा हैं, इसके गुणों के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि जब आप इसे खा लेंगे तो आपका शरीर इतना strong हो जाएगा, आपकी हड्डियाँ इतनी मजबूत हो जाएंगी कि अगर आपकी हड्डियों में से कटकट की भी आवाज़ आती है ना तो वो दूर हो जाएगी। तो बहुत ही हेल्दी नुस्खा है, इसे TRAI करना और इस नुस्खे को अपने तक मत रखना, सबके साथ शेयर करना, ताकि ये हेल्दी recipe, बिल्कुल नई recipe सब लोग TRAI कर पाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।